अनि हवे आपने सिधाले जीशु प्रधान मंत्री बोली रहाचे संबाद मा आवोसां बड़ी तेवशु कही रहाचे दुनिया में भी कोई खरीदार नहीं होता है देश में भी दाम गिर जाते हैं और बहुत बड़ी चुनवती पैदा रखना कहां वो भी संकट हो जाता है ऐसी सारी चुनवतियों को कम करने में और इसका सीधा लाब गन्ना किसान के सुरक्षा से जुड़ जाता है बहुत लाब होने वाला है सात्यों 21 सदी के भारत को 21 सदी की आधुनिक सोच आधुनिक नितियों से ही उड़्जा मिलेगी इसी सोच के साथ हमारी सरकार हर क्षेतर में निरंतर नितिगत निर्णे ले रही है देश में आज इथेनोल के उत्पादन और खरीद के लिए जरूरी इंफास्ट्रक्टर के निर्मान पर बहुत जोर दिया जा रहा है अभी तक इथेनोल बनाने वाली जादा तर इकाईया और जादा तर चार पाँच उन राज्यों में ही थी जहां चीनी का उत्पादन जादा होता है इसका विस्तार पूरे देश में करने के लिए जो सड़ा हुआ नाज होता है निकमा हुआ नाज होता है उसका उप्योग करते हुए फूर्ड ग्रेंड बेच डिस्टिलरिस की भी स्थापना की जा रही है एग्रिकल्चर वेश्ट से इथेनोल बनाने के लिए भी देश में आधुनिक टेक्नोलोजी आधारित प्लांट भी लगाए जा रहे हैं साथियों जल वायू परिवर्तन के खत्रे से निपटने के लिए जो वैश्वीक प्रयास चल रहे हैं उनमें भारत एक आशा की किरन बन करके उभरा है एक विश्वास्त मानव जात के कल्यान के लिए विश्वस्त साथी के रुप में आज भारत ने परी पहचान बनाई है जो दुनिया कभी भारत को एक चुनवति के रुप में देखती थी क्लाइमेट चेंज भारत की इतनी बड़ी आबादी लोगों को लगता है संकट यहीं से आएगा आज स्थिती बदल गई आज हमारा देश क्लाइमेट जस्टिस का अगुवा बनकर उभर रहा है एक विक्राज संकट के विरुद बड़ी तांकत बन रहा है वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रीड एक सुरज एक स्रुष्टी और एक ग्रीड की ववस्ता कि वीजन को साकार करने वाला इंटरनेस्ट्रल सोलार एलाइंस उसका निर्माण हो या फिर कोईलिशन फर डिजास्टर रेजिलियंट इंफार्स्रक्टर की पहल हो भारत एक बड़े वैश्विक वीजन के साथ आगे बढ़ रहा है क्लाइमेट चेंज परफॉर्बंस इंडेक्स में भारत दुनिया के टॉप टैन कंट्रीज में दुनिया के प्रमुग दस देश्व में आज उसने अपनी जगा बना ली है साथियों क्लाइमेट चेंज की वज़े से जो चुनावतियां सामने आ रही है भारत उसके प्रती जागरुग भी है और सक्रियता से काम भी कर रहा है हम एक तरप ग्लोबल साउथ में एनर्जी जस्टिस के प्रती सम्वेदन सिलता और ग्लोबल नौर्थ के उत्तर दाइतों के हिमायती है तो दूसरी तरप अपनी भूमिका का निर्वाहन भी पूरी गंपीरता से कर रहे हैं भारत ने एनर्जी ट्रांजिशन का एक ऐसा मार्क चुड़ा है जिसमें हमारी नीतियां और निर्व में हार्ड और सौफ्ट कॉम्पोनेंट्स को दोनों को बराबर महत्म है अगर मैं हार्ड कॉम्पोनेंट की बात करूं तो भारत द्वारा ताइक किये गए बड़े बड़े लक्ष हो उन्हें लागू करने की अन्ड प्रसेड़नेंटर स्पीड हो यह दुनिया बहुत बारीकी से देख रही है छे साथ साल में रिन्योबल एनर्जी की हमारी कैपरिसिटी में दो सो पचास प्रतिशत से अधिक की बड़ोत्री हुई है इंस्टॉल रिन्योबल एनर्जी कैपरिसिटी के मामले में भारत आज दुनिया के टॉप फाइव देशों में है इसमें भी सौर उर्जा की कैपरिसिटी को बीते छे साल में लगभग पंदरा गुना बढ़ाया है आज भारत कच में गुजरात के कच के रिगिस्तान में दुनिया का सबसे बड़ा सोला और और वीन का हाइब्रीड एनरजी पार्क बना रहा है तो भारत ने फोर्टिन गिगावोर्ड के पुराने कॉल प्रांट्स को भी बंदभी कर दिया है देश ने सौफ्ट एप्रोच के साथ भी ऐतिहां से कदम उठाए हैं आज देश का सामान्य मान भी प्रो एंडवार्मेंट केम्पेंट से जुड़ गया है वो इसका नेत्रुत्व कर रहा है हम देखते हैं कि कैसे सिंगल यूज प्लास्टिक के समझ में जागरुकता प्यादा हुई है लोग अपने तरीके से थोड़ा थोड़ा प्रयास भी कर रहे हैं अभी और करने की जरूत है लेकिन बात पहुंची है प्रयास शुरू हुए है हमारे समुद्र तटों की सभाई देखिए नवजवान इनिशेटिव लेकर कर रहे हैं या फिर स्वच्छ भारत जैसे अभ्यान हो इने देश के आम नागरिकों ने अपने कंदे पर लिया अपने जिम में लिया और मेरे देश वासी आज इसको आगे बढ़ा है देश ने 37 करोड से अधिक LED बल्ब और 23 लाज से अधिक एनरजी एफिशन पंखे फैंस देने की बज़े से परियावरन रक्षा का जो काम हुआ है अक्सर उसकी चर्चा लोगों को करने की साथ आदत ही छूट गई है लेकिन ये बहुत बड़ा चर्चा का विज़े होना चाहिए इसी तरह उज्वला योजना के तहट करोड़ों परिवारों को मुप्त गैस कनेक्शन मिलने से सवभागी योजना के तहट बिज़नी कनेक्शन मिलने से जो पहले चूले में लकड़ी जला करके दूमे में जिन्द की गुजारनी पड़ती थी आज उनकी इस लकड़ी को जलानी की निर्भरता काफी मात्रा में कम हुई है इससे प्रदुशा कम होने के साथ ही स्वास्त और उसमें भी हमारी माताओं का और बच्चों का स्वास्त और परियावरन रक्षन की रिजह में भी बड़ी मदद मिली है लेकिन इसकी भी बहुत चर्चा नहीं हो पाती भारत ने अपने इन प्रयासों से करोडो टन करोडो टन कार्बन डायूसाइटी उत्सर्जन को रोका है और क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन की दिशा में भारत को आज अग्रणी बनाया है इसी तरह तीन लाग से जादा एनर्जी एफिशन पंप उसके जरिये भी देश आज लाखों टन कार्बन डायूसाइट हवा में गुलने से रोक रहा है साथियों आज भारत दुनिया के सामने एक उधान प्रस्तूत कर रहा है कि जब परियावरण की रक्षा की बात हो तो जरूरी नहीं है कि ऐसा करते हुए विकास के कारियों को भी अवरुद्ध किया जाए एकोनमी और एकोलोजी दोनों एक साथ चल सकती हैं आगे बढ़ सकती हैं और भारत ने यही राष्ता चुना है प्रदानमंत्री नरेंद्र मूधी ए समबाद मां कई रहा आछे कि क्लाइमेट चेंज न लेगने भारत घणू काम करियों छे अने तेमने खेडूतों साथे पन बात करी अने पर्यावरान दिवस पर पर्यावरान नी जाणावनी करता जे लोगों छे तेमनी साथे पन दमने बात करी तो आपूलेटीन माते रहाट नमस्कार